लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, आलोचना तो मीरा के भक्ती की भी की गई थी, मीरा को भी दिवाना कहा गया था, लेकिन मीरा अपने भक्ती में, प्रेम में, विश्वास में द्रुर रही, इसलिए तो भवसागर से पार हुई, कल्युक बड़ा अजीब है, लोग कान के कच्चे है, धूरत के बहकावे में आकर, राम को रावन घोशित करते हैं, और रावन को राम, असत्य कितना भी शोर क्यों न मचा ले, जीत सदेव सद्यकी होती है, सदकर्मों से वास्ता, और सद्गुरु पर आस्ता होतो, सद्गुरु मार्ग दर्शन कर, मुश्किल पहाडों में भी रास्ता दिखाएंगे, भक्ती में चातक पक्षि जैसे स्वाभी मानता हो, जो वर्शा की पहली बून का ही पानी ग्रहन करता है, भले ही उसके सामने जील क्यों न हो, वह प्यासा रहेगा, लेकिन कही और का पानी ग्रहन नहीं करेगा, अपने सद्गुरु पर भी ऐसी स्वाभी मानी एक निष्ट भक्ती होनी चाहिए, कोई और प्रिलोबन असर न करे, कितने भी दोग संकट क्यों न हो, सद्गुरु कृपा अमरुद बून्दे जरूर बरसेगी, ऐसा सद्गुरु पर दुरुर विश्वास हो, सारे रिष्टे नाते, यह जश्न, यह खुशिया, यह टहागे, सब कुछ शन भंगुर है, इस अंसार में तुम्हारा कुछ भी नहीं है, कुछ भी साथ नहीं जाने वाला है, कर्मों की गठरी लेकर अकेले ही जाना पड़ेगा, इसलिए स्वयम को परमार्थ प्राप्ति के लिए अग्रेसर करें, वही तुम्हारे मनुश्य जीवन की सफलता होगी, परोकार वही सफल है, जो निस्वार्थ भावसे और करता भावना बिना किया गया हो, इच्छाए पूरी हो, इसलिए भक्ती विश्वास प्रेम है, यह सत्य भक्ती नहीं, लेकिन इच्छाए पूरी भी नहीं, फिर भी तुम्हारी भक्ती विश्वास प्रेम विचलित नहीं, यह सत्य भक्ती है, सद्गुरु जानते हैं तुम्हारे लिए क्या योग्य है और क्या नहीं श्रद्धा सबुरी विश्वास की परिक्षाय भी बहुत होगी लेकिन तुम्हारी भक्ती कमजोर ना होगी बलकि निष्ठावान, समर्पित, प्रेमभाव भरी, अटोट विश्वास भरी होगी सद्गुरु वह करेंगे जो तुम्हारे जीवन के लिए परम कल्यानकारी होगा जिन्हें सद्गुरु का प्यार मिला वह भोतिक सुख भुला देते हैं नहीरे मोती, ना उचे महल उन्हें लुभाते हैं विक्रिष्ण दिवानी मीरा जैसे भक्ती के रंग में रंग जाते हैं सद्गुरु अपने सच्चे साधो का जीवन नश्ट नहीं होने देते उचित मार्गे दर्शन कर उनका उधार करते हैं